सलाम आलेको, मुस्लिम World Population 2024 मुस्लिम World Population 2024 की रिपोट के हिसाब से सारी दुनिया में इंडोनेसिया के बाद दूसरे नंबर पर सुबसे ज्यादी मुसलमान आबादी हिंदुस्तान में है जी हाँ, हिंदुस्तान में लगबग 22-25 करोड मुसलिम आबादी है 22 से 25 करोड मुसलिम आबादी के मुलक में हम मुसल्मानों की हैसियस वो हकीकत क्या है आज मुलक के हालात बद से बत्तरिम हो चुके है हमारे मसाजिदों को हम से छीना जा रहा है हमारे मदारिसों को तोड़ा जा रहा है हमारे घरों पे बुल्डोजर को चलाया जा रहा है हमारे लड़कियों के सर पे से हिजाब को छीना जा रहा है हमारे नौजवानों को जेलों में ठोसा जा रहा है हम मुसल्मानों की आवास को दबाया जा रहा है आज हमारी शिनाफ्त को मिटाने की कोशिश की जारी है बलकि मैं तो ये कहूंगा कि हम मुसल्मानों के वजूद को ही खतम करने की एक साजिश की जारी है इन हालातों के चलते हम मुसल्मान अपने अपने घरों में अपनी अपनी मस्रूफियत में हम मश्गूल है हमको जब तक एहसास नहीं होता जब तक कि ये हालात हमारे घर तक नहीं आ जाते जब तक कि ये बुलोजर हमारे घर पे नहीं चल जाता जब तक हमको एहसास नहीं होता अब हमको इन हालातों के चलते हुए क्या करना चाहिए हमारी ज्याजिमेदारी है सल्तान सलाओ दीन ऐयूबी ने कहा कि अगर आप अपने हक को हासिल करना चाहते हो तो ताखतवर बनो आज मुलक में हमको अगर ताखतवर बनना है तो आपको और हमको एक सियासी ताखत बनने की जरूआ दे आज पचीस करोड मुसल्मानों की आबादी रहने वाले मुलक में हमारी सियासी पहचान क्या है हमारी सियासी पहचान नहीं के बराबर हमारी कोई सियासी इतनी ताखत न हमारा कोई सियासी ऐसा स्ट्रांग रिप्रेजेंटेशन पार्लिमेंट में नहीं कि हम हमारे हक की लड़ाई लड़ सकें। और हम मुसल्मान यूपी के मुसल्मान अखिलेश यादव को अपना लीडर मानते हैं। मुसल्मान बिहार के मुसल्मान तेजस्वी यादव लालू परसाद यादव को अपना लीडर मानते हैं। बंगाल के मुसल्मान ममता बेनरजी को अपना लीडर मानते हैं। दिल्ली के मुसल्मान केजरिवाल को अपना लीडर मानते हैं। और बाखिके मुसल्मान राहुल गांदी कॉंगरिस को अपना लीडर भाते हैं। हकीखत ये हैं, ये हमारे लीडर नहीं है। हमारे मदारिज, हमारे मसाज़ित के मसलों पे ये कोई आवाज नहीं उठाते हैं। एवाने पार्लिमेंट में कभी भी मसाजिद या मदारिश के मसले पे इन में से कोई भी लीडर ने कभी भी एवाने पार्लिमेंट में आवाज नहीं होटाई और अगरचे कि किसी ने मुसल्मानों की हक की लड़ाई लड़ी है एवाने पार्लिमेंट में तो वो अवाज सिर्फ एक आवाज रही है वो है बैरिस्टर असदुद्दीन अवेसी नरेंद्र मोदी के आँखों में आँखे डाल कर सवाल करने की हिम्मत अगर किसी में है तो वो है बैरिस्टर असदुद्दीन अवेसी आज एवाने पार्लिमेंट में जब बैरिस्टर असदुद्दीन अवेसी एक शेर की तरह धारते हैं तो पूरे बीजेपी वाले ढीले पड़ जाते हैं अब बीजेपी की ये साजिश है कि ये एक अवास जो हैदराबाद से उठती है और एवाने पारलिमेंट में गूशती है इस एक आवास को दबा दिया जाए तो आने वाले इंतखाबाद पारलेवानी इंतखाबाद में बीजेपी एक मनसूब बन साज़िष के तहत वो चाहती है कि हम ये हमारी हैदराबाद की सीट हार जाए अब इस साज़िश के तल चलते बीजेपी हैदराबाद के जो मुस्लिम वोट से उसको तीन चार हिस्सों में डिवाइट कर देगी और कंसॉलिडेटेड हिंदू वोड बैंक के वोट बीजेपी ले ले लेगी ताकि बीजेपी का कैंडिडेट यहां पे जीत जाए आप देखेंगे आने वाले दिनों में कि एमपी एलेक्शन के चलते कोई गयर नहीं हमारे ही लोग मुस्लिम कैंडिडेट सी हमारे बैरिस्टर असुद दिन अविसी के खिलाफ इस एलेक्शन में हिस्सा लेंगे ताकि मुस्लिम वोट्स डिवाइड हो जाएंगे अगर मुस् यह जो लोग यह जो तीन चार लोगों का जो मैं जिकर कर रहा हूँ जो आने वाले एलेक्शन में हैदरावाद से लेंगे की तैयारी कर रहे हैं यह इनका सिर्फ मकसद और मनसूबा यही है कि वो हमारी मुस्लिम खियादत को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं उनका सिर्फ जिन्दगी का एक मकसद यह है कि वो मजलिस को कमजोर करना चाहते हैं आप बदले में बीजेपी जीच जाए या बदले में नरिंदर मोदी जीच जाए इनको इससे कोई ले ना देना नहीं वो बलकि इस बीजेपी की साज़िश किया हिस्सा है और उनकी महीम में उनका साथ दे रहे हैं अब आपकी और हमारी जिम्मेदार है कि हम इन गद्दारों को पहचाने हम इन मुनाफिखों को पहचाने जो कोई और नहीं बलकि हमारी सफों में से हैं आप मुसलमानों की तारिख उठा कि अगर देख ले तो टीपु सुल्तान को धोका देने वाले कोई गयर नहीं मुसलमान ही सलाओ दीन लोदी को धोका देने वाले कोई और नहीं बलकि मुसलमान है अब आप को एक और एक बात बताता चलू कि हाली में एक बहुत ही मशूर पॉलिटिकल आनेलिस्ट ने कहा कि मुसलमान कमजोर इस वज़े से हैं क्योंकि मुसलमान जिद्दो जहत नहीं करते हैं इन गद्दारों को देखके तो मैं ये कहूंगा कि मुसलमान जिद्दो जहत कर रहे हैं लेकिन अपने ही दूसरे मुसलमान भाई की टांग खींचने की जिद्दो जहत कर रहे हैं अपने ही दूसरे मुसलमान खियादत की कुरसी को तोड़ने की वो जिद्द एक लोती एक आवाज जो पार्लिमेंट में गूशती है उस एक लोती आवाज बैरिस्टर असदुदीन अवेसी को हैदराबाद M.P. पार्लिमेंट सीट पे हराने की साजिश की जा रही है इस साजिश का हिस्सा आप ना बने और आपकी और हमारी कियादत को मजबूत करें बहुत बहुत शुक्रिया असलाम अलेक।